Hey guys welcome and welcome back to the new vlog. So guys कैसे हो सब? I hope अच्छे हो गए, मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और वैसे ये वीडियो है दस बजे का, अभी अभी जस्ट नहा करके आती जा रही हूँ, लेकिन उठी थी मैं वही साढ़े छः बजे। उठा, बच्चों का, बच्चों को उठाया, बच्चों का लंच प्रिपेयर किया, हस्बैंड का लंच प्रिपेयर किया और ये सब लोग जा चुके हैं, हस्बैंड जा चुके हैं ऑफिस, बच्चे जा चुके हैं स्कूल। और ये वीडियो परसों का है, तो उनका था टेस्ट हिंदी का, दोनों का, आयना और यशी दोनों का ही फाइनल एग्ज़ाम जो है वो इनके चल रहे हैं। तो थोड़ा गैप कर करके होते हैं एग्ज़ाम, दो दिन एक दिन की छुट्टी रहती है और फिर जब छुट्टी रहती है तो घर में प्रिपेयर करते हैं। अभी फ़िलहाल तो स्कूल गए हैं और उनकी छुट्टी जो है वो एक बजे तक हो जाती है। और अभी खाना वगैरह तो सब हो गया है, बन गया, मतलब खाया किसी ने नहीं, बन गया है। बट यहाँ पर मैं बस थोड़ी देर पहले ही नहा करके आई हूँ, तो मिल्क हस्बैंड तो सुबह ही लेकर के आ गए, तो फिर मैं गर्म नहीं कर पाई थी, टाइम नहीं रहा मेरे पास, तो मैं अभी रख रही हूँ यहाँ पर गर्म करने के लिए। और साथ में बना रही हूँ अपने लिए चाय, पूजा मैंने कर ली है, तो बस चलिए अदरक निकाल लेते हैं फिर से और बनाते हैं अपने लिए गर्मा गर्म चाय। और ये साड़ी में मैं कैसी लग रही हूँ कमेंट करके आप लोग मुझे बताना। बहुत ही सिंपल, बहुत ही लाइट वेटेड साड़ी है, एकदम सिंपल सी है और डेली वेयर में तो ऐसी साड़ी सही रहती हैं, एकदम लाइट वेटेड कि बिल्कुल भी उनका वेट ना पता चले, वरना फिर हैवी साड़ी पहनने में प्रॉब्लम होती है। अभी तो मौसम सही है, लेकिन अभी जैसे जैसे गर्मियाँ स्टार्ट हो जाएंगी ना तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो साड़ियों में होने लगती है। तो फ़िलहाल तो ये साड़ी मेरे को बहुत कंफर्टेबल लग रही है। और अभी देखिए चाय जो है वो बनी रही है, तो मैंने सोचा थोड़ा रस वगैरह ले लेती हूँ, क्योंकि सिर्फ चाय ना सुबह सुबह मैं नहीं पी पाती हूँ, और थोड़ा उसके साथ बिस्किट, रस्क या ब्रेड कुछ होता है तो सही रहता है।
ये लीजिए चाय तो बन गई है, आप लोग भी पी लो और मैं भी पी लेती हूँ। और ग्यारह बज गए हैं आज मुझे चाय पीने में, तो बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। और अभी चाय पी करके वीडियो की एडिटिंग भी करनी है मुझे।
और मैं आ गई थी देखिए चाय लेकर के यहाँ पे हॉल में बैठ के चाय पी रही थी, और मैंने मिल्क धीमा नहीं किया था, मतलब गैस धीमी नहीं की थी, तो उबल गया था पूरा। दोबारा से मुझे गैस वगैरह सब साफ़ करनी पड़ी है, तो मेरा एक काम जो है वो पड़ गया। और बस चाय पीने के बाद रूम में आ गई हूँ। रूम की मेरा सुबह सुबह ऐसी हालत रहती है, आप लोग हमेशा मेरे ब्लॉग को देखते होंगे कि सुबह के टाइम पे घर बहुत ज़्यादा बिखरा होता है, वो बस इसीलिए क्योंकि अच्छा आप लोग क्या क्या हाल रहता है आप लोग मुझे कमेंट करके बताना सुबह सुबह। वैसे सबके यहाँ ही ऐसे ही होता होगा, क्योंकि भाई बच्चों को रेडी करना है, जल्दी जल्दी फटाफट के काम होते हैं। मैं किचन में ही रहती हूँ उस टाइम, जब बच्चों को रेडी करने हैं तो हस्बैंड ही रेडी करते हैं, और उनकी ड्रेस वगैरह पहनाने में फिर ऐसे ही फैला हुआ रहता है कभी कभी, तो हस्बैंड कर भी देते हैं साफ़, कभी कभी नहीं होता है, नहीं टाइम रहता है तो फिर मैं ही कर लेती हूँ। तो बस ये ब्लैंकेट फोल्ड कर रही हूँ। अब तो मैं सोच रही हूँ ब्लैंकेट हटा दूँ, अब मौसम या ये है ना कि दिन में तो नहीं, लेकिन हाँ रात में थोड़ा ठंडा हो जाता है, तो इसीलिए बच्चों की वजह से मैं अभी नहीं हटा रही हूँ।
अभी तो ऐसे मैंने ब्लोअर भी नहीं हटाया, रखा हुआ है। क्योंकि आयना यशी को तो सुबह जल्दी रेडी करना होता है ना स्कूल के लिए तो उस टाइम उन्हें थोड़ा ठंडा लगता है तो नहा करके आती हैं ना तो थोड़ी देर ब्लोअर के सामने सेक लेती हैं, उसके बाद ही वो रेडी होती हैं। तो बस इसीलिए नहीं हटा रही हूँ। अभी रखा रहने देते हैं, पाँच दस दिन और रखा रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर भी बहुत सारे देखिए सामान जो है वो बिखरे हुए हैं। दूसरे वाले बेड में ये वाला ब्लैंकेट है और मुझे बोलने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, मेरे मुंह में छाले निकल आए हैं दो तीन, तो बस इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत हो रही है मुझे बोलने में। तो देखिए बस ऑलमोस्ट रूम जो है वो पूरा क्लीन हो ही गया है। यहाँ पे हैं कुछ कपड़े जो कि मुझे वॉशिंग मशीन में डालने हैं धुलने के लिए, तो बस इनको मैं लेकर के चल रही हूँ। कपड़े मेरे ना वॉशिंग मशीन के लिए बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाते हैं। मैं कोशिश करती हूँ तीन तीन दिन में या चार चार दिन में मशीन लगा दूँ, लेकिन भूल जाती हूँ। कभी कभी एक दो दिन ऊपर हो गया ना तो वो दो दिन के वजह से कपड़े इकट्ठे हो जाते हैं। और टॉवल जो है, टॉवल तो नहीं वॉश करनी है, तो टॉवल में वो सुबह बच्चों को रेडी किया ना तो रूम में ही रह गई थी, तो, तो है गीली है तो धूप में डाल दिया है। और कुछ कपड़े हैं जो धूप में डालने थे तो बस यहाँ पे डाल दे रही हूँ। और ये जो मैट है उसे भी मेरे को धूप में डालना था, क्योंकि सुबह क्या हुआ था कि प्लांट्स में जब पानी डाले थे ना तो ये इधर ही तरफ बिछी हुई थी, ये बच्चे सुबह यहाँ पर बैठे हुए थे और प्लांट्स में पानी डाला तो इसमें पूरा बह करके आ गया था, तो ये पूरी गीली हो गई थी, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको ऊपर रख दिया था उस टाइम। और अब धूप में डाल दिया तो उसमें भी अच्छे से धूप लग जाएगी, सूख जाएगी। क्योंकि ये जो मैट है ना ये मैं बच्चों के रूम में रखती हूँ। कई बार बच्चे ज़मीन में ही बैठ के खेलने लगते हैं तो मुझे लगता है कि ठंडा है, कहीं बीमार नहीं पड़ते हैं, इसलिए। और वैसे भी ज़मीन में बैठे सही भी नहीं है, तो इसलिए मैट ये उनके रूम की है, बट गीली हो गई है, अभी धूप लग जाएगी तो सूख जाएगी। और उसके बाद फिर मैं यहाँ आ गई हूँ, सोफ़ा वगैरह के कवर सही कर देती हूँ अच्छे से। ये देखिए ये भी एकदम क्लीन और ऑर्गेनाइज लगने लग गया है। अभी फ़िलहाल हो ही गया, बस टेबल और पोछनी है। और रूम जो है वो देखिए, बेडरूम तो मैंने क्लीन कर लिया, हॉल भी क्लीन कर दिया। आयना यशी का रूम तो डेली मैं करती नहीं हूँ, क्योंकि उसमें करूँगी ना तो मेरा पूरा टाइम चला जाएगा। और अभी मुझे करनी है वीडियो की एडिटिंग भी, तो अभी वैसे भी काम है। और आज मेड भी नहीं आई थी मेरी, तो मुझे अभी झाड़ू भी लगानी है, तो इसीलिए और मैं सुबह सुबह से साफ़ सफाई में लग गई हूँ। स्लीपर्स यहाँ पर हैं, इनको पहले करती हूँ बाहर और उसके बाद झाड़ू लगाना शुरू करती हूँ। फ़िलहाल गाइस अभी तो मैं लगाऊंगी पूरे घर में झाड़ू, स्टार्ट कर रही हूँ सीढ़ियों से। सीढ़ियों के सामने बहुत ज़्यादा धूल इधर आ जाती है ना, क्योंकि ओपन एरिया है, इसकी वजह से यहाँ पे बहुत डस्ट आती है, तो इधर तो साफ़ सफाई डेली करनी पड़ती है। तो आज मैं फ़िलहाल वैसे तो अंदर रूम से स्टार्ट करती हूँ, लेकिन अभी मैं बाहर ही थी ना, स्लीपर्स वगैरह रखने आई थी, तो मैंने कहा चलो पहले बाहर साफ़ कर लेते हैं, फिर अंदर अंदर का मैं आराम से करती रहूँगी।
तो बस झाड़ू लग गई है बाहर, अब अंदर लगा लूँ। मेड भी मेरी कभी कभी वैसे तो ज़्यादा नहीं वाली गैप करती है, लेकिन फिर भी कभी कभी बिना बताए गायब हो जाती है ना तो फिर दिक्कत हो जाती है, फिर पूरा टाइम जो है वो वेस्ट हो जाता है। अब देखिए मैंने चाय ही पी है वो सुबह से बस, और उसके अलावा फिर मैं इतना <laughs> ज़्यादा काम कर रही हूँ, मेरे को फिर वीडियो एडिट करने में भी मेन बात इसी में लेट हो जाता है। अब जैसे चाय पीने के बाद नॉर्मली मैं वीडियो एडिट करना स्टार्ट कर देती हूँ जब बच्चे घर पे नहीं रहते हैं, और बच्चे घर पे रहते हैं तो वो मुझे बहुत डिस्टर्ब करते हैं, फिर मुझे अलग से टाइम निकालना पड़ता है जब वो पढ़ रहे हैं या कुछ है। लेकिन अभी क्या, अब झाड़ू पूरे घर में लगाना है, पोछा लगाना है, साफ़ सफाई सामान ऑर्गेनाइज करने में ही वैसे भी टाइम लग गया। तो बस इसी तरह है हमारा हाउस वाइफ का कुछ ऐसा नहीं रहता है कि हमें एक एक फ़िक्स टाइम मिला हुआ है। हमारे पास इतने ज़्यादा काम होते हैं ना सारे दिन घर के कि हमें बहुत टाइम मैनेज करके चलना पड़ता है किसी भी तरह। और वही कहती हूँ ना मैं अक्सर आप लोगों से व्लॉग में बोलती रहती हूँ कि हमें अपने लिए टाइम निकालना पड़ता है, घर के लिए तो अपने आप निकल आता है, जैसे खाने बनाने के लिए, साफ़ सफाई के लिए, कपड़ों के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, बच्चों के लिए। और इधर आयना की मैम भी नहीं आ रही हैं, फाइनल एग्ज़ाम के टाइम पे उन्होंने dhokha de diya है, गायब हो गई हैं वो, तो इसीलिए मुझे ही उसे पढ़ाना पड़ रहा है। और अब मुझे थोड़ा और ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई इसलिए क्योंकि पूरा जो भी सिलेबस था वो आयना की मैम ने कंप्लीट करवाया, मुझे पता भी नहीं है, आइडिया भी नहीं है चैप्टर क्या है कैसा नहीं है, तो इसलिए मुझे और ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है उसको पहले क्वेश्चन आंसर को समझाने में या जो भी चीज़ें हैं, तो थोड़ा सा दिक्कत आ रही है। इसीलिए मैंने आयना को होम ट्यूशन लगवा कर रखा था कि मुझे आयना की स्टडी में एटलीस्ट ध्यान ना देना पड़े। यशी को तो मैं पढ़ा लेती हूँ, उसका कोर्स नहीं है ज़्यादा, लेकिन आयना के में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, तो इसीलिए दिक्कत आ रही है काफ़ी ज़्यादा आजकल। तो सब चीज़ों के चलते व्लॉग ऊपर नीचे हो जाता है टाइम, कभी-कभी तो टाइम से अपलोड हो गया, आप कभी-कभी वैसे तो मैं देखिए उठती टाइम से हूँ डेली, बट वही है कि घर के काम, बच्चों की स्टडी, ये सब मैनेज करना सब बहुत दिक्कत आ जाती है।
इन्हीं तो अभी मैं बना रही हूँ पराठे अपने लिए और आलू पालक की सब्ज़ी रखी हुई है, लहसुन डाल के मस्त, तो बहुत टेस्टी बनी है। तो आलू पालक की सब्ज़ी और पराठे मैं अभी खाऊंगी और बस अभी अपने लिए बनाती हूँ और बच्चे जब आएंगे तब उनके लिए बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स अभी ना मैं जा रही हूँ अपने वीडियो की एडिटिंग करने क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है, वीडियो अपलोड करने का टाइम हो चुका है। तो बस वीडियो एडिट करके फिर आपसे मिलती हूँ मैं।
बस मेरी वीडियो एडिट हो ही पाई थी। वैसे ही देखिए बच्चे स्कूल से आ गए हैं, अब तो इनके साथ मुझे लगना पड़ेगा इनकी ड्रेस चेंज करवाना। और देखिए झाड़ू लगाया था, पोछा लगाया था, तो ये सोफ़ा मैंने सही नहीं करा था, पोछा लगाने पे टेबल में हटाती हूँ तो बस इतनी पड़ी हुई थी। अब इनकी इनसे तो पहले पूछूँ टेस्ट कैसा हुआ इनका, फिर वो बताएँगी दस तरीके की कहानी तो टाइम लेकर के इनकी कहानी सुनो और उसके बाद फिर ड्रेस चेंज कराओ, फिर इनको थोड़ी देर मुझे अपना फ़ोन भी देना पड़ता है स्कूल से आकर के इनकी ज़िद रहती है कि मुझे फ़ोन चाहिए, जब तब जा कर के तो मिल्क यशी पीती है। और अभी मैंने इसको ना ग्लास में देना चालू कर दिया है यशी को, जैसे दो बार या तीन बार जितनी बार भी देती हूँ ना तो एक बार ग्लास में और एक बार बॉटल में, ऐसे करके मैं इसकी आदत जो है वो हटवा रही हूँ बॉटल की। और बस यहाँ पर देखिए ये लोग आते ही खेलने लग गई हैं। यहाँ पे ये जो ग्लास रखा है ना इसमें मैजिक बॉल्स डाल के रखी हैं, तो उसी को देख रही थी कि कितनी बड़ी हो गई कितनी नहीं बड़ी हुई, और उसी में बता रही हैं। और आप लोग भी देख लो काफ़ी बड़ी हो गई हैं। यशी वैसे सारा दिन उतना ज़्यादा मस्ती नहीं करती, लेकिन स्कूल से जब आती है ना उसके बाद ये बहुत ज़्यादा मस्ती करती है। अब इसको मैं ड्रेस उतारूंगी तो कभी-कभी क्या करेगी, ये जो स्वेटर है ना उसमें मुट्ठी बांध के पकड़ लेती है तो निकालती नहीं है। इसमें खड़ा करूँगी ड्रेस उतारने के लिए तो उसी में कूदना चालू कर देती है, तो बहुत ज़्यादा परेशान करती है। ड्रेस उतारने में खासकर बहुत ज़्यादा परेशान करेगी। जैसे शर्ट की बटन है तो ज़िद करेगी नहीं मैं ही खोलूँगी, आप नहीं खोलोगे, मैं खुद से खोलूँगी, और खोल नहीं पाती है। तो इसी तरह बच्चों का नाटक है वो चलता ही रहता है सारा दिन। और बस अब इनकी ड्रेस जो है वो मैं फ़ोल्ड करके रख दे रही हूँ। तो गाइस खाना तो मैं बच्चों के लिए लगा दे रही हूँ और लंच बॉक्स भी रख दिया है धुलने के लिए। चेक कर लेती हूँ एक बार कि उन्होंने लंच फिनिश किया है या नहीं किया है। और इस वाले व्लॉग को यहीं पे एंड करूँगी। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी है और पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे ढेर सारे कमेंट ज़रूर करा करिए और वीडियो को लाइक करना मत भूला करिए। और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो कल मिलती हूँ आपसे न्यू व्लॉग में नए दिन के साथ। और बस देखिए यहाँ पर जो खाना है लगा दिया है, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए अपना।